सर सर भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं सर आप?
अरे उल्टी सीधी बात मत किया करो यार।
सर आज विशेष आप आप है सर आज।
तो आखिरकार इन तस्वीरों की सच्चाई क्या है? क्या किशोर उपाध्याय कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष क्या वाकई भाजपाई होने जा रहे हैं? क्या वाकई किशोर हाथ का साथ छोड़ देंगे? ये तस्वीरें उस वक्त की है जब बताया जा रहा है कि किशोर उपाध्याय रात के अंधेरे में बीजेपी के एक बड़े नेता से मुलाकात करके निकल रहे थे। जगह देहरादून का रेस कोर्स बताया जा रहा है। वो रेस कोर्स जहां से यह पूरी भूमिका तैयार हो रही थी कि कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय अगर बीजेपी में आते हैं गाजे बाजे के साथ तो उनका स्वागत किस अंदाज में किया जाए। स्वागत के सियासी मायने समझिए कि किन शर्तों के आधार पर किशोर उपाध्याय भाजपाई होने वाले थे। ये वही किशोर उपाध्याय हैं जो कभी राहुल गांधी के खास होने का दावा करते हैं तो कभी दस जनपद के करीबी होने का। ये वही किशोर उपाध्याय हैं जो इन दिनों हरीश रावत से खासे नाराज हैं। वही हरीश रावत जो कभी सूबे के मुख्यमंत्री थे और तब किशोर उपाध्याय प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका निभा रहे थे। ये वही किशोर उपाध्याय हैं जिनको लेकर हरीश रावत ने खुले तौर पर मंच पर यह तक कह दिया था कि छुरी पर खरबूजा गिरे या खरबूजे पर छुरी, कटना तो खरबूजे को ही है। अब सवाल यह कि किशोर उपाध्याय क्या वाकई भाजपाई होने जा रहे हैं? जितना राजनीतिक लिहाज से समझा जाए यह थ्योरी उतनी दिलचस्प है, क्योंकि किशोर उपाध्याय को जानने और समझने वाले इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि किशोर उपाध्याय प्रेशर पॉलिटिक्स भी खेलते हैं। तो क्या कांग्रेस के भीतर वो प्रेशर, प्रेशर पॉलिटिक्स खेल रहे हैं? और वही प्रेशर पॉलिटिक्स जो कभी टिहरी के भीतर वो कभी खेला करते थे। अब सवाल यहां पर यह भी खड़ा होता है कि क्या किशोर उपाध्याय एक तीर से चार शिकार कर रहे हैं? पहला शिकार यह कि टिहरी, टिहरी जहां से वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, पहले नहीं लड़े, सहसपुर से चुनाव लड़े और अब वो टिहरी से लड़ना चाहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी उनकी मुश्किल एक है, दिनेश धने, जो कि अकेले दम पर चुनाव जीतने का मादा भी रखते हैं। यह उनकी जीत का सबसे बड़ा रोड़ा है और ऐसे में वो चाहते हैं कि कांग्रेस उन्हें इस परिस्थिति से निकाल दे कि वो टिहरी से चुनाव न लड़े, लड़े तो उनका कोई करीबी रिश्तेदार उस सीट पर विधायक बनने के लिए चुनावी रण में कूद जाए। दूसरा पहलू, बीजेपी के भीतर वो खुद को क्या वाकई राज्यसभा का सदस्य बनाने का ऐलान करने की शर्त पर भाजपा ज्वाइन करना चाहते हैं। चर्चा इस बात की भी है कि टिहरी के कभी बड़े चेहरे रहे किशोर उपाध्याय ये चाहते हैं कि राज्यसभा कि सीट जब इस बार मिले तो उस बार उनकी लॉटरी खुल जाए। इस शर्त पर वो बीजेपी में जगह चाहते हैं। इतना ही नहीं, एक संकेत कांग्रेस के घर में भी वो देना चाहते हैं इन तस्वीरों के जरिए। वो संकेत क्या? वो संकेत बिल्कुल साफ कि मुझे दरकिनार किया तो मैं उड़ चला जाऊंगा, मैं चला जाऊंगा दूसरे के घर में। तो क्या राहुल गांधी के करीबी होने का दावा करने वाले किशोर उपाध्याय एक बार फिर से राहुल गांधी के करीब जाना चाह रहे हैं? इसके मायने ये भी हैं, क्योंकि चर्चा यह है कि वो चाहते हैं कि कांग्रेस उन्हें राष्ट्रीय प्रवक्ता के रूप में भूमिका दे दे और वो दिल्ली की राजनीति में सक्रिय होकर एक बार फिर से उत्तराखंड को साध ले। अगर हरीश रावत मुख्यमंत्री बनते हैं तो तराजू के हिसाब से किशोर उपाध्याय का कद कहां होगा, यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। सवाल कई हैं और इन सवालों के इर्द गिर्द याद होगा आपको कि हाल ही में एक और किस्सा सामने आया था कि किशोर उपाध्याय आम आदमी पार्टी की चौखट पर भी गए थे और वो चाहते थे कि उन्हें मुख्यमंत्री पद का चेहरा आम आदमी पार्टी घोषित कर दे। और ऐसी स्थिति में अगर आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री के चेहरे पर उन्हें मौका मिलता तो वो कांग्रेस के घर में भी सेंध लगाने तक का मादा रखते थे, लेकिन आम आदमी पार्टी में भी उनकी दाल नहीं गली। तो बीजेपी के घर में क्या किशोर उपाध्याय की एंट्री होने वाली है? चर्चाएं यह भी हैं कि इस मुलाकात के बाद एक मुलाकात और हुई है और वो मुलाकात भी एक होटल के भीतर हुई है। देहरादून का एक होटल जहां पर बीजेपी का पावर सेंटर वो बताया जा रहा है, वहां किशोर उपाध्याय की मुलाकात एक और बड़े नेता बीजेपी से हुई। तो अब सवाल कई हैं और इन सवालों का जवाब किशोर उपाध्याय से बेहतर कौन दे सकता है। उनका नाम किशोर जरूर है, लेकिन वो राजनीति में किशोर नहीं। वो जानते हैं कि सियासत की बिसात पर मोहरे कहां चलने हैं और ऐसे में संकेत कई हैं। कांग्रेस के घर में एक बड़ा संकेत कि मुझे नजरअंदाज ना किया जाए। तो यह थी अंदर की खबर जो उत्तराखंड के सियासी गलियारों में खूब गूंज रही है। किशोर उपाध्याय क्या वाकई पूर्व कांग्रेसी होंगे, पूर्व प्रदेश की अध्यक्ष की तरह, या फिर यह संकेत है कांग्रेस को कि वक्त है संभाल लो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।